आज हम बना रहे हैं राइता जो के राइता हम बीफ पुलाओ के साथ चिकन पुलाओ के साथ और ब्रियानी के साथ इस्तमाल करते हैं तो आए हम आपको दिखाते हैं आज है मेरे साथ तो सबसे पहले हम दाही डाल रहे हैं और यह बता हैं दाही कितना है दाही किलो डाही किलो ओके तो टोटल कितना यूज करेंगे हम पांच किलो डाही डालेंगे हम सबसे पहले मतलब कोई बड़ी देख बगाया आपने ब्रियानी की ओके गड़ जी सबसे पहले तो आप ले ल तोटल पांच किलो दभी हो गया, ठीक है जी अब हम क्या डालाएं इसमें? अब हम आयाएं शुगर नमक, ठीक है जी हम नमक कितना डालेंगे? दो चम्चे नमक डालेंगे 5 किलो में, ओके गुट जी अब क्या डालेंगे? भुण प्लेक पेपर है, कुटियों है, ठीक है ये क जी तो यह है जीरा जो कि आपने पहले इसको कुटा है और उसके बाद आप इसमें डालेंगे ठीक है डालें यह कितना है चार चमच जीरा कुटा हुआ इसकी खुश्बू इतनी मज़े के आरे मतलब कि बस रहा नी जा रहा मुझसे तो यह है विक्षर से भी समय जब जानी तो आप इसको मिक्स करेंगे के चले करें विक्सकरें तो समय क्छ चीरा कैने के इसके लाव और जों में तालेंगे ओके क्या है आज इंए ए जो कि इन्हें ने बिल्कुल फाइन चॉप कर दिया है जी नेक्स तो यह है चॉप अनियन यह कीतना है एक किलो प्यास जो कि इन्हें बारीक चॉप टिया ठीके डाली है अब हम सबसे एंड बे क्या डाल रहे हैं खीरा जो कि बिल्कुल फाइन चॉप किया हुआ है डाली कितना है यह एक किलो एक किलो है एक किलो है ओक्यास बुट हो गया यह सब कुछ हम डाल कि अब इसको मिक्स कर देंगे मिक्स करिए तो मतलब इसमें अब सारी चीजने डाल भी है अब इसको ठंटा करेंगे ऐसे सब कर देंगे यह आप क्यों पाई है अगर इसको चिला में रखेंगे तो और अच्छा बनेंगा ओक्यों हो गया ठीक हो गया जी यह इन्होंने बना दिया है इसको राइता कहेंग जिसमें प्याज है खीरा है टमाटर है और सुके मसाले हैं कुटियोई काली मिंट है जीरा है और नमक है ठीक है इसको और यह देखने आप इसको और हाली गुड़ हो गया दन है